जो धरती कभी सोना उगलती थी वो बन गई धंधा करने का जरिया। यहाँ गुलाबी नोट देखकर क्या टपकने लगती है अधिकारियों की लार। आम आदमी झेल रहे हैं भूमाफियाओं और सरकारी दलालों की दोहरी मार। जहां कभी पक्षियों की चहचहाट थी, वहां अभी नजर आता है पीला पंजा। लोगों के सपने को रौंदने वाले इस काले धंधे का Delhi Samachar करेगा पर्दाफाश। ये धरती मेरी माँ है, फिल्म बॉर्डर का ये डायलॉग तो आपने खूब सुना होगा। इस माँ के लिए भारत के किसी भी बच्चे से पूछा जाए कि वो क्या कर सकता है तो पहला जवाब होगा खून का एक एक कतरा बहा सकता है। पर क्या हो जब इसी देश के लोग इसी माटी का सौदा कर रहे हों, वो भी एक बार नहीं कई बार, बार बार, इतने बार कि उस माटी को भी समझ ना आए। क्या हो जब इसी देश में पढ़ लिख कर अधिकारी बने लोग दलाली कर रहे हों, इसी देश के खाकी वाले कागजी कार्रवाई कर रहे हों। जी हाँ, कहानी बॉर्डर की है। फर्क ये है कि ये देश का बॉर्डर नहीं, राज्य का बॉर्डर है। दिल्ली हरियाणा बॉर्डर के पास गांव है लामपुर और यहाँ के अधिकारी सरकार के लिए नहीं, पैसों के लिए लामबंद हैं। तस्वीरों में आप जिन मकानों को देख रहे हैं वो कई लोगों का सपना है, पर यह सपना जितना अच्छा है उतनी ही बेरहमी से टूट भी जाता है। दरअसल जिस जमीन पर यह सपनों के आशियाने तैयार हो रहे हैं वो कृषि योग्य जमीन है। इन जमीनों पर अक्सर प्लॉट काट दिए जाते हैं, सरेआम धरती मां का सौदा किया जाता है और जब आशियाना तैयार होता है तो पीले पंजे से तोड़ दिया जाता है। और ये सब कोई नई बात नहीं, सालों से ये खेल चल रहा है। भोले भाले लोगों को ना पैसा मिल पाता है न जमीन मिलती है, तो सिर्फ उम्मीदें, उम्मीद भी सरकारी, जिसकी फाइल अटकती है कभी थानों में तो कभी एसडीएम के ऑफिस में। धरती के खरीदने, बेचने और ताश के महल की तरह तोड़ने के खेल को भी समझिए। कायदे से इन जमीनों पर हरियाली होनी चाहिए थी, पर यहाँ पर कंक्रीट का जंगल तैयार किया जाता है। कंक्रीट के जंगल में बीज बोने का काम करते हैं प्रॉपर्टी डीलर, जो हरी भरी जमीन को बेच देते हैं और जब मकान तैयार हो जाते हैं तो सरकारी अधिकारी लाव लश्कर के साथ सब तोड़ने आ जाते हैं। पर सवाल ये कि जब प्लॉट काटे जाते हैं तब अधिकारी कहाँ होते हैं? जिन जगहों पर कार्रवाई को अंजाम दिया जाता है उसकी फाइल एसडीएम ऑफिस में अब तक क्यों अटकी है? जमीन के दलालों पर एक्शन क्यों नहीं लिया जाता? पर कमाल तो ये कि कार्रवाई भी एक तरफा होती है। सही सुना आपने, एक तरफा। सूत्र बताते हैं जहां से पैसा आता है वहां से सरकारी बुलडोजर के चक्के अपने आप घूम जाते हैं। पीला पंजा पैसों का आगे झुकता नजर आता है और जहां से पैसे सरकारी अधिकारियों की जेब गर्म नहीं करते वहां पर बुलडोजर अपनी पूरी गर्मी दिखाता है।
ऐसे में सवाल ये कि उच्च अधिकारी कब तक चुप रहेंगे, कब तक अवैध अतिक्रमण का खेल जारी रहेगा? क्या पुलिस महकमे से लेकर एसडीएम साहब तक की लार गुलाबी नोट देखकर टपकने लगती है? अब ये देखना लाजमी होगा कि उच्च अधिकारियों के संज्ञान में आने के बाद उच्च अधिकारी, एसडीएम और दिल्ली पुलिस वो इस काले धंधे में लिप्त अधिकारी और इन भूमाफियाओं के ऊपर क्या कार्रवाई करते हैं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.